नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए अब हम बहुपद से जुड़े कुछ बहुत ही ज़रूरी पदों को समझें, कुछ बहुत ही ज़रूरी परिभाषाओं को समझें और वो परिभाषाएँ कुछ इस प्रकार से हैं कि पद क्या होता है, गुणांक क्या होता है और बहुपद की घात क्या होती है। तो इस बात को समझने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे एक उदाहरण ले लेते हैं और उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आपको ये एक बहुपद दिया गया है। तो अगर आपके पास ये बहुपद है तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इसके पद क्या-क्या होंगे। तो पद का आशय है कि कौन-कौन से अलग यहाँ पे आपको पद दिए गए हैं जिनके योगफल से आपको ये बहुपद मिल रहा है। तो इसके कौन-कौन से पद हो गए? इसके ये चार पद हो गए। तो इस बहुपद में कितने पद हैं? इस बहुपद में चार पद हैं जो कि है minus x cube plus four x square seven x और माइनस टू। अब बात आती है गुणांक की। तो याद रखिए कि गुणांक हम हर पद के लिए अलग-अलग परिभाषित करते हैं। जैसे कि अगर x क्यूब का गुणांक हम माने तो वो हो जाएगा माइनस एक। हर पद के लिए गुणांक हम अलग से परिभाषित करते हैं और हर पद का आशय ये है कि हर घात के लिए हम गुणांक अलग से परिभाषित करते हैं। जैसे कि अगर इस प्रश्न में ही या कोई और उदाहरण ले लें जिसमें आपको कुछ इस तरीके की चीज दी हो कि minus x cube plus a x cube और अब कह दिया जाए कि आप एक्स क्यूब का गुणांक बताइए, तो सबसे पहले आप एक्स क्यूब को अलग लिख लीजिए और माइनस वन प्लस ए इस प्रकार से लिख लीजिए। तो अब एक्स क्यूब का गुणांक क्या हो जाएगा? माइनस वन प्लस ए, मतलब पूरा पूरा हमको गुणांक बताना है जो कि उस घात का, उस चरपद की घात का होगा। तो अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है? तो आप बहुत ही सरलता से बता देंगे कि एक्स स्क्वायर का गुणांक प्लस चार है। याद रखिए कि जब हम गुणांक की बात कर रहे हैं तो हम संख्या को उसके चिन्ह के साथ ही यहाँ पे निरूपित करेंगे। अगर हम x के गुणांक की बात करें तो वो हो जाएगा संख्या प्लस सात, और अगर हम बात करते हैं, और अब अगर हम बात करते हैं संख्या माइनस दो की, जो कि माइनस दो के साथ लिखा जा सकता है कि गुणा हो रहा है x की घात शून्य, तो x की घात शून्य का जो गुणांक है वो माइनस दो हो जाएगा, या फिर हम कह लें कि अचर पद माइनस दो हो जाएगा। अब बात आती है बहुपद की घात की। तो पूरे बहुपद की घात निकालने से पहले हमें हर पद की घात निकालनी पड़ती है। तो हर पद की घात मतलब उसमें जो भी हमारे पास अचर पद है उसकी क्या घात है। तो अगर हम पहले पद की घात की बात करें तो वो तीन हो जाएगी, दूसरे पद की घात दो हो जाएगी, तीसरे पद की घात एक हो जाएगी और चौथे पद की घात शून्य हो जाएगी। और इनमें से जो सबसे बड़ी घात है वो हो जाएगी बहुपद की घात। और इसमें से सबसे बड़ी घात कौन सी है? अगर हम सबसे बड़ी घात की बात करें तो इन संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या है संख्या तीन, तो यानी बहुपद की घात तीन हो जाएगी। तो अभी हमें क्या क्या समझ में आया कि अगर किसी बहुपद की हम बात करते हैं तो उससे जुड़े कुछ विशेष परिभाषाएं हैं पद, गुणांक और बहुपद की घात। अब मैं आपको बताऊं कि हम लोग के पास ये दिए गए बहुपद के प्रकार भी होते हैं और ये प्रकार हम बहुपद की घात के अनुसार कर सकते हैं। अगर आप यहाँ देखें तो बहुपद की घात के अनुसार हमारे पास जो भी प्रकार है वो कुछ इस प्रकार से होंगे। रैखिक बहुपद। रैखिक बहुपद का आशय ये हुआ कि घात दिए गए बहुपद की कितनी है? घात है एक। तो अगर दिए गए बहुपद की घात एक है तो ऐसे बहुपद को हम रैखिक बहुपद कहेंगे। और रैखिक बहुपद के लिए अगर हम एक उदाहरण देने का प्रयास करें तो उसमें जो भी चर पद होगा उसकी सबसे बड़ी घात एक होनी चाहिए। तो ये भी एक रैखिक बहुपद है अगर हम सिर्फ पद x की बात करें। एक और उदाहरण हो सकता है कि थ्री एक्स प्लस वन हो जाए, तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि x की सबसे बड़ी घात एक ही है। इसके बाद द्विघातीय बहुपद का आशय ये हुआ कि द्विघाती बहुपद यानी बहुपद की घात दो हो गई, तो सबसे बड़ी घात जो भी हमारे पास बहुपद की मौजूद होगी वो दो होगी। उदाहरण अगर हम देखना चाहें तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब देखिए यहाँ पे जब मैंने ये बहुपद लिखा तो उसमें सबसे बड़ी घात दो होनी चाहिए, बाकी घात हो या ना हो इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ एक्स स्क्वायर भी हो सकता है और एक उदाहरण आप ले लीजिए minus x square minus x भी हो सकता है। सिर्फ किस बात पे हम ध्यान दे रहे हैं कि जो सबसे बड़ी घात है चर पद के ऊपर वो दो होनी चाहिए।
अब आप वीडियो को एक बार पॉज करिए और खुद से त्रिघात और द्विवर्ग के लिए आप एक एक उदाहरण लिखिए। तो अगर त्रिघात की बात कर रहे हैं तो बिल्कुल साधारण बात है कि इसमें सबसे बड़ी घात चरपद की या फिर पूरे बहुपद की घात तीन हो जाएगी। और उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं कि क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब हो या फिर हम कह लें एक्स क्यूब माइनस वन हो या फिर x cube plus x square, x cube plus x square plus x plus one हो, सबसे बड़ी घात बस तीन होगी तो हम उसको त्रिघात बहुपद कहेंगे। द्विवर्ग बहुपद इसलिए बता रही हूं मैं, उसका कारण ये है कि द्विवर्ग का जो इंग्लिश ट्रांसलेशन होता है, अंग्रेजी में ट्रांसलेशन होता है, इसका मतलब होता है बाई क्वाड्रेटिक। असल में जब भी हमें क्वाड्रेटिक शब्द सुनते हैं तो हमको लगता है कि चार से रिलेटेड कोई बात की जा रही है, बट सिर्फ और सिर्फ बहुपद के केस में हम चार की जगह क्वाड्रेटिक को दो के लिए कहते हैं। मतलब जो ये द्विघात बहुपद है इनका अंग्रेजी नाम, नाम होगा क्वाड्रेटिक और द्विवर्ग का अंग्रेजी नाम होगा बाई क्वाड्रेटिक। इसलिए मैंने आपको ये द्विवर्ग भी बताया है। आपके सिलेबस में देखा जाए, कोर्स में देखा जाए तो इसकी बहुत ज्यादा यूज नहीं किया जा रहा। और घात इसकी क्या हो जाएगी, चार। और कोई भी आप एक उदाहरण ले लीजिए, बस सबसे बड़ी घात जो है वो चार होनी चाहिए। ठीक है, एक और तरीके का यहाँ में हम विभाजन देख सकते हैं बहुपद का, और वो है उसमें मौजूद पदों के अनुसार। तो अगर आपके पास कोई एक ऐसा बहुपद है जिसमें सिर्फ एक पद हो, मतलब px में सिर्फ एक पद हो, तो हम उसे क्या कहेंगे कि वो एक पदी है। वो पद की घात कुछ भी हो सकती है, मगर सिर्फ एक पद होना चाहिए। अगर हम द्विपद की बात करें तो ऐसा कोई भी बहुपद जिसमें दो पद हो, घात कुछ भी हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। द्विपद मतलब दो पद, त्रिपद मतलब तीन पद। और इन सबके साथ ही और भी अगर चार पद हैं, पांच पद हैं, तो इनको भी और उन सारे बहुपदों को भी हम कुल मिलाकर के बहुपद कहते हैं। तो बहुपद एक पूरा नाम हो गया और कुछ स्पेशल नाम हैं जो कि एक पदी, द्विपद और त्रिपद के लिए हमारे पास मौजूद है इस प्रकार से।